जब मैं बोलता हूँ कि म्यू साइन थीटा कांस्टेंट क्यों होता है, तो आपके दिमाग में सीधा आता है sir it's a Snell's law. बिल्कुल सही बात है, हालाँकि हम वहाँ पे डेरिवेशन की बात नहीं करते, तो आपको यदि फील नहीं आई है तो कोई बात नहीं गुरुजी, आप ये देख लो हाइजेन प्रिंसिपल, इन्होंने रिफ्रैक्शन को बहुत प्यार से ग्राफिकली एक्सप्लेन किया है, आपको उसके बाद में कभी ये पूछने का हक नहीं है। मैं कंप्लीट एग्री करता हूँ, जिस तरीके से बंदे ने एक्सप्लेन किया ना, मज़ा आ जाता है देख के। जिनको फिजिक्स नहीं भी आती ना, वो भी ये मान ले कि हाँ भाई रिफ्रैक्शन बिल्कुल ऐसे ही होता है, ठीक है। बट फिर भी मेरे पास अभी आपके लिए एक एंटायरली डिफरेंट वर्जन है कि भाई म्यू साइन थीटा कांस्टेंट क्यों होता है, जो आपके पास जेईई एडवांस में जो प्रॉब्लम एक बार आई है उसके लिए यूज़फुल है, प्लस कुछ ओलंपियाड में प्रॉब्लम आई है उनके लिए भी यूज़फुल है। एक अपन ने चैलेंज और अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम डिस्कस की है ऑप्टिक्स भी, वो प्रॉब्लम आप इस वर्जन के बाद में दोबारा सॉल्व कीजिए, with in few second solve हो जाएगी। तो देखते हैं ये वर्जन क्या है, आप एंड तक देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। लाइट के ऊपर बहुत सारे डिस्कशन के बाद में एक कंक्लूजन तो आता है कि आप लाइट को वेव के साथ साथ एक फोटोन की फॉर्म में यानी कि एक पार्टिकल फॉर्म में मान सकते हो। और जब मैं पार्टिकल की बात करता हूँ तो हमारे पास जो लाइट है उसका एक मोमेंटम होना चाहिए, होना चाहिए ना। और ये मोमेंटम आपके पास कितना होता है, एच अपॉन लैम्डा के इक्वल होता है। तो जब इंसिडेंट वाली लाइट है ना, उसकी जगह एक मोमेंट के लिए फोटोन मानो, तो हमारे पास एक फोटोन आ रहा है which is like a particle, और उसका एक मोमेंटम है इतना। और जैसे इस बाउंड्री पे आएगा, बाउंड्री पे आएगा तो बाउंड्री पे एक फोर्स लगेगा, ठीक है, जैसे कोलिजन होता है ना, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे एक फोर्स लगेगा नॉर्मल के डायरेक्शन में, ठीक है। यदि नॉर्मल के डायरेक्शन में फोर्स लगेगा तो हमारे पास इस फोटोन का मोमेंटम चेंज होना चाहिए नॉर्मल के डायरेक्शन में, उस वजह से आपके पास फोटोन का रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन होता है। लेकिन इस फोटोन के मोमेंटम का ये एंगल मैं थीटा मानता हूँ, तो इसका एक कंपोनेंट आपके पास सरफेस के पैरेलल आएगा, एक कंपोनेंट आपका सरफेस के पैरेलल आएगा, और उस कंपोनेंट को मैं लिख सकता हूँ पी साइन थीटा। और ये जो पी साइन थीटा है ना, it is a component of momentum along the surface. इधर फोर्स की एब्सेंस में ये कांस्टेंट होना चाहिए। अब आप कहोगे ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन क्या ये हमारे पास Snell's law है? आंसर है यस। कैसे, मैं शॉर्ट में फटाफट बता देता हूँ। आप P की जगह लिख सकते हो ना h अपॉन लैम्डा और h अपॉन लैम्डा, ये आपके पास कांस्टेंट है। और एक आपको पता है ये फॉर्मूला होता है v is equal to F lambda, जहाँ पे v स्पीड है, f फ्रीक्वेंसी है, ये लैम्डा। तो मैं लैम्डा की जगह v अपॉन f लिख सकता हूँ यहाँ पे दिक्कत नहीं होनी चाहिए, नहीं हो रही है ना? ठीक है भाई, आपके पास जो फ्रिक्वेंसी है वो रिफ्रैक्शन या रिफ्लेक्शन से चेंज होनी नहीं है, तो हमारे पास साइन थीटा अपॉन वी ये कांस्टेंट आ गया। और एक वी का आपके पास फॉर्मूला होता है RefractiveIndex के टर्म्स में सी अपॉन म्यू, तो मैं वो लिखूंगा तो ये हमारे पास mu sine theta is equal to constant आ जाएगा। ठीक है, चैलेंज योर अंडरस्टैंडिंग series के अंदर ये प्रॉब्लम अपन ने डिस्कस की थी और यहाँ पे स्पेरिकली आपके पास मीडियम चेंज हो रहा था। ठीक है, यदि आपके पास स्पेरिकली मीडियम चेंज हो रहा है तो मैं ये बोल सकता हूँ कि जितनी भी मैं बाउंड्रीज यहाँ ड्रॉ करूँगा ऐसे, वो सारी बाउंड्रीज हमारे पास एक स्पीयर की फॉर्म में रहेगी। यानी कि जब मैं यहाँ पे नॉर्मल ड्रॉ करूँगा, किसी भी पॉइंट पे बात करूँ, यदि मैं नॉर्मल की बात करूँगा तो वो रेडियस होगी नॉर्मल। ठीक है, और जो फोर्स लगेगा वो हमेशा नॉर्मल की डायरेक्शन में लगता है, तो मैं बोल सकता हूँ कि सारे फोर्स ओ से पास होंगे। हर एक मोमेंट पे जो फोर्स लगेगा आपके पास फोटोन पे वो ओ से पास हो रहा है, तो टॉर्क अबाउट ओ कितना आएगा, वो ज़ीरो आएगा। तो मैं फोटोन के लिए फोर्स की बजाय मैं टॉर्क आपके पास या टॉर्क ज़ीरो होने की वजह से Angular Momentum कंजर्व करवा सकता हूँ ओ के अबाउट। ये हमेशा कांस्टेंट होना चाहिए। तो किसी जनरल मोमेंट पे यहाँ पे मान लेते हैं ये आप पास कोई थीटा एंगल बना रहा है, तो इसका जो एक कंपोनेंट आएगा स्पीयर के टेंजेंशियल डायरेक्शन में वो कितना आएगा, वो तो आपके पास लीनियर मोमेंटम का आएगा पी साइन थीटा। ये अपन बात कर चुके हैं भाई, जो पी साइन थीटा जिससे मैं म्यू साइन थीटा भी लिख सकता हूँ, दोनों एक ही मोमेंट है। ये लीनियर मोमेंटम है टेंजेंशियल डायरेक्शन में, और इसको रेडियल डिस्टेंस आर से मल्टीप्लाई कर दूँ तो एल मिल जाएगा, और ये रहना चाहिए कांस्टेंट। और यहाँ पे आर और म्यू में रिलेशन दिया है that mu is directly proportional to R, तो हमारे लिए क्या बन जाएगा, आर स्क्वायर, म्यू की जगह जैसे आर लिखते हुए तो ये बनेगा R square sine theta is equal to constant. अब इस प्रॉब्लम आपको कुछ नहीं करना है, दो अलग-अलग जगह यहाँ पे थीटा गिवन है और ये डिस्टेंस गिवन है। जब मिनिमम डिस्टेंस पे आएगा तो थीटा 90 डिग्री होगा, तो उस मोमेंट का आर आ जाएगा। तो आप बोल सकते हो कि जो आर मिनिमम है उसका स्क्वायर मल्टीप्लाई विद साइन 91 और ये आर नॉट का square multiply with sine 30, sine 30 आ गया वन बाई टू। ठीक है, और आप आर नॉट के स्क्वायर की वैल्यू पुट करो, आर मिनिमम आएगा। आपको ऐसे सेंटर ओ से आएगा, हमें सरफेस से पूछा था। ठीक है।